संक्रांत हम लोग जो बनाते हैं तब बनाते हैं जब सूर्य धनु राशि से मकर राशि में प्रवेश करता है और सूर्य जो है दक्षिणा दक्षिणार्थ रहता है, उसके पश्चात इस समय के बाद उत्तरार्ध हो जाता है। तो इस उपलक्ष्य में हम लोग ये जो है त्यौहार बनाते हैं। इसके अलावा हम लोग जो है इसका मेन कारण ये है कि इस तिथि तिथि तक फसलें भी तैयार हो जाती है। संक्रांत के दिन हम लोग एक दूसरे को तिल गुड़ देते हैं और हल्दी कुमकुम मनाते हैं। ये हमारा महाराष्ट्रीयन लोगों का परिवार है, एक्चुअली ये महाराष्ट्र में जन्मा हुआ पर्व है। और इस दिन हम लोग एक दूसरे को तिल गुड़ दे करके आपस में एक दूसरे को हम मीठा बोलने की कोशिश करते हैं और ये हम लोग प्रण भी करते हैं कि हम साल भर जो है मीठा बोलेंगे। इसके अलावा हम लोग ब्लैक कपड़े पहनते हैं। काले कपड़े हम लोग इसलिए पहनते हैं क्योंकि काला रंग जो ऐसा माना जाता है कि अशुभ होता है। तो जब हम पर्व के दिन काला कपड़ा पहनते हैं तो हम ये बता रहे हैं सभी लोगों को, ये दर्शाते हैं कि काला रंग भी शुभ होता है। इसके अलावा हम लोगों के महाराष्ट्रीयन परिवार में जब हमारे यहाँ लड़के की शादी होती है तो हम लोग साल भर त्यौहार मनाते हैं। जो जो दिवाली है, दसरा है, हर तरह का त्यौहार हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। इसी में से एक त्यौहार हमारा संक्रांति का आता है जो कि आज हम मनाने जा रहे हैं। ये मैं आपको चीज़ें बता ये सब बताना चाहूँगी कि ये सब जो गहने हैं, ये गले का मंगलसूत्र है, हार है और मुकुट है और चूड़ी है, अंगूठी है और नथ है, ये सब हम इसको आ, इसको पहनाएंगे। और इसको पहनाने के बाद में मेरे बेटे को भी ये जो है अंगूठी अंगूठी रखी है उसकी, उसके अलावा ये उसका घड़ी रखी हुई है और गले का हार भी है, ये उसको पहनाएंगे। मतलब दोनों दूल्हा दुल्हन जो है, जो उनको हम ये चिरौंजी जैसी आवा बोलते हैं हम इसको, ये ये जो गहने हैं हम इनको पहनाते हैं।
यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं, मकर संक्रांति के सेलिब्रेशन के लिए हमारे यहाँ सभी लोग आए हुए हैं और यहाँ पर गेम्स का आयोजन हमने किया है। यहाँ पर सभी लोग सितोलिया खेल रहे हैं, पौवा खेल रहे हैं और पतंग भी उड़ा रहे हैं। यहाँ पर कुछ लोग गिल्ली डंडा बहुत ही एंजॉय कर रहे हैं। यह सभी मकर संक्रांति के उपलक्ष्य में किया जा रहा है और आप सबको भी मकर संक्रांति की बहुत हार्दिक शुभकामना।